हेलो my dear friends हाँ दोस्त, मैंने पहले बताया था कि मैं इन और एट में बताऊंगा कि उस दिन जब मेरा पिछला वीडियो था तो इन और एट का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हुआ था तो मैंने बताया था और इन और एट को मैं बताऊंगा। तो चलिए आज टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं बताता हूँ कि इन और एट कहाँ यूज़ होता है। ये है एट और ये है इन। इन और एट कहाँ यूज़ होता है? एट का पहला यूज़ जो होता है वो स्मॉल प्लेस के लिए होता है। Small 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 place के लिए होता है, यानी छोटे से जगह के नाम के पहले, यानी छोटे से नाम के, छोटे से जगह के नाम के पहले। और एक ये भी होता है जो डेफिनेट हो, जो इंडेफिनेट ना हो, जिस, जिसका निश्चित हो, उसमें भी लगता है आ, आ, जो जिसका आ, एरिया निश्चित ना हो। क्यों ये ऐसा मैं कि इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये लैंग्वेज ब्रिटिशर्स की देन है, ब्रिटेन का then है, और ब्रिटेन ये ग्लोबल लैंग्वेज है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, इंग्लिश एक ग्लोबल लैंग्वेज है। अगर मान के चलो मैं अपने जगह के नाम के बारे में अगर दूसरे को बताता हूँ, अगर वो जानता ही नहीं है उस जगह को, छोटे से जगह है, जानता ही नहीं है उसका क्या टेरिटरी है, क्या पॉपुलेशन है, क्या है, तो उस समय हम एट लगाएंगे। लेकिन जब वही जगह निश्चित बन जाता है तो वहाँ पे हम इन यूज करते हैं। तो आगे हम बताते हैं कैसे यूज करते हैं। जैसे मान के चलिए एक छोटा सा जगह है, I live at Rampur, मत मान के चलिए एक गांव का नाम है Rampur, I live at Rampur, मैं रामपुर में रहता हूँ, रामपुर। और मान के चलो मैं किसी अंग्रेज़ को बोलता हूँ मैं रामपुर में रहता हूँ, तो अंग्रेज़ क्या जानेगा रामपुर कहाँ है, किधर है, किस एरिया में है, किधर है, ये तो नहीं जानेगा। उसके बाद चलो आगे बढ़ता हूँ, I have been, मैं रहा हूँ एट द्वारिका। द्वारिका, द्वारिका एक दिल्ली में जगह है। अगर मान के चलो मैं बोलता हूँ अंग्रेज़ों को तो पता चलेगा उसको? नहीं चलेगा। फॉर टू इयर्स, दो सालों से मैं, दो सालों से मैं कहाँ रहा हूँ, द्वारिका में रहा हूँ, दो सालों तक द्वारिका में रहा हूँ। आगे चलते हैं, आगे जो है, आगे आ, मेरा क्या है, I used to live. Use to का मतलब होता है रहा करता था, करता था, करती थी, ऐसे करता था, वैसे करती थी। जैसे I use to live, use to के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगता है। आई यूज टू, मैं रहा करता था, इन रूनी सैदपुर। रूनी सैदपुर एक जगह का नाम है, रूनी सैदपुर एक जगह के नाम है, और आगे लगा हुआ है ब्लॉक। मान के चलो अब यहाँ पे इन लगा दिए हैं, एट तो रूनी सैदपुर ये जगह का नाम है तो एट लगना चाहिए, लेकिन यहाँ ब्लॉक लगा हुआ है। मान के चलो किसी अंग्रेज को मैं बोलता हूँ जो I live in Runi Saidpur block, अगर ब्लॉक वहाँ शब्द बोलूँगा तो ये रूनी सैदपुर तो प्रॉपर नाउन है, ब्लॉक एक कॉमन नाउन है। अगर ब्लॉक कहूँगा तो अंग्रेज समझ जाएगा हाँ एक ब्लॉक है जिसमें थाना होता है, ऐसे होता है, इतना होता है, टेरिटरी होता है, इतना पंचायत होता है, ये सब होता है। हर एक ये सब जो इन्फॉर्मेशन होती है, टेरिटरी होती है, पॉपुलेशन होता है, उसमें कितना पंचायतें होती है ब्लॉक में, तो वो समझ जाएगा हाँ यहाँ ऐसे है, तो वहाँ पे हम इन लगाएंगे। मान के चलिए या आप चल के चल गए इन पे, इन पे चलते हैं तो फॉर बिग प्लेस, बड़े शहर के नाम के पहले हम इन लगाते हैं। जैसे I live, live और सॉरी एन लगा हुआ है, लिव In दिल्ली। दिल्ली एक बड़ा शहर है, अगर हम अंग्रेज को बताऊंगा दिल्ली तो वो समझ जाएगा हाँ दिल्ली, और इंडिया की कैपिटल भी है दिल्ली, तो दिल्ली हो जाएगा। आगे है they, they have been in London, in London way London में रहा है या लंदन में इतना दिन कितना दिन रहा है, they have been London में रह चुका है सिंस मंडे, मंडे से रह चुका है, मंडे से रह चुका है, ये प्रेजेंट परफेक्ट का है, मंडे से रह चुका है। She used to live in Bihar, and Bihar बोलूँगा तो बिहार भी एक स्टेट है, स्टेट है। अगर बिहार के बारे में अगर किसी अंग्रेज को बताऊंगा, किसी फॉरेनर को बताऊंगा तो समझ जाएगा कि एक स्टेट है, इसका टे-, अपना टेरिटरी होगा, अपना सरकार होगा, अपना पॉपुलेशन होगा, तो वो समझ जाएंगे। She use to live in Bihar, तो समझ गए कि अगर निश्चित हो, डेफिनेट हो, क्योंकि मैं दूसरे को ये समझे सब्जेक्ट में ये ग्लोबल लैंग्वेज है, ग्लोबल ये दुनिया में almost, uh, all over the world बोला जाता है, कुछ कुछ ऐसी कंट्री है जहाँ पे ये नहीं बोला जाता है। तो छोटे शहर, अगर प्रॉपर नाउन भी प्रॉपर नाउन दिया हुआ है, छोटा शहर, अगर उसके उसके बाद उसका ब्लॉक है या कंट्री है या स्टेट है या डिस्ट्रिक्ट है, अगर वो लगा देंगे तो इन लगाएंगे। अगर नाम है, अगर छोटा है तो हम वहाँ पे एट लगाएंगे, एट ही लगाएंगे। और बड़ा बड़ा शहर है जिसको सब जानता है पहचानता है तो वहाँ हम इन लगाते हैं। अगर नहीं, अगर जानता पहचानता है वो अननोन है दूसरे के लिए, तो वहाँ पे हम एट लगाते हैं। चलिए, होप आप समझे होंगे। अगर इससे भी रिलेटेड कोई क्वेरीज होगा तो आप कमेंट करके मुझे बताएं, जो सर मुझे यहाँ नहीं समझ में आया, ऐसे नहीं समझ में आया, यहाँ समझ में नहीं, अगर समझ में नहीं आता है तो मैं आपको बताऊंगा, फिर से बताऊंगा। Thank you once again, and, uh, I, I would like to tell you, if you like this video then like, share and subscribe. Thank you.